vastu shastra घर परिवार में सकारात्मकता बनाए रखने और खुशहाली के लिए कई चीज़ों की जानकारी देता है। वास्तु और फेंगशुई दोनों में चांदी की मछली को शुभकारी और लाभदायक बताया गया है। चांदी की मछली का संबंध माँ लक्ष्मी से माना जाता है। वहीं चांदी को भी घर में रखने के हिसाब से शुभ माना गया है। ऐसे में घर में चांदी और पीतल की मछली को रखना लाभदायक माना जाता है। vastu shastra के अनुसार चांदी या पीतल की मछली को धन की दिशा दिखाने वाली माना जाता है। vastu shastra में बताया गया है कि जो लोग घर की एक निश्चित दिशा में चांदी की छोटी सी मछली रखते हैं, वहाँ धन की वर्षा होने लगती है और रखने के कुछ दिन बाद ही घर वालों को खुशखबरियाँ मिलनी शुरू हो जाती है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बुंदेलखंड आदि कुछ जगहों पर चांदी की मछली को बहुत खास स्थान दिया गया है। बुंदेलखंड में दिवाली और धनतेरस की पूजा चांदी की मछली के बिना पूरी नहीं की जाती। वहीं कई जगह ऐसी मान्यता है कि लोग अपनी बेटे की शादी में लड़की और दामाद को भी चांदी की छोटी सी मछली देते हैं। इसके साथ ही व्यापारी लोग सुबह उठने के बाद सबसे पहले चांदी की मछली के दर्शन करें तो व्यापार में खूब तरक्की होती है। चांदी या पीतल की मछली को घर के पूर्व या उत्तर पूर्व दिशा में रखना चाहिए। इससे बहुत जल्द धन की दिशाएँ खुल जाती है, चारों ओर से धन की बरसात होने लगती है। करियर में सफलता हासिल करने के लिए कुछ लोग दफ्तर में भी चांदी की मछली रखते हैं। पर्स में चांदी की छोटी मछली रखने से वे हमेशा भरा रहता है। ऐसे लोग जो काम शुरू करते हैं उसमें सफलता पाते हैं। वास्तु के हिसाब से घर में fish एक्वेरियम रखना भी लाभकारी होता है। इसी एक्वेरियम में अगर आप चांदी की छोटी सी मछली डाल देंगे तो परिवार में आने वाले संकट कट जाते हैं।